हले ब्रीवान गुड़ीवनिंग अदाब सफले काल स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन आज हम क्या बढ़ने वाले हैं कुछ नहीं आज हम एनालिसिस करने वाले हैं इस कहा हमारे Lazar Douglas chem का RRBSO का एक्जाम था, आज ही ओवर हुआ है, लगवोग दो से तीन घंटे पहले तो पहले आपको ओवर्वीव देता हूँ कि कहां कहां से क्या कोशन आए उसके बाद सारे कोशन और साथ सारे के सारे कोशन का आंसर तो पहले बात करते है, RRBSO एक्जाम के आप लोग कुछें कमेंट्स के अंदर बता दो RRBSO एक्जाम एग्रिकल्टर ग्रेजुएट्स के लिए है, बट इसमें दो साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए तो जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं होता, वो इस एक्जाम को नहीं दे सकते हैं हाँ, एक्सपीरियंस के लिए टेंट कर सकते हो, अदरवाइस नहीं दे सकते अगर आप बोलोगे sir experience किसका चाहिए कोई भी agriculture sector relevant job हो वो किसी NGO के अंदर किसी bank के अंदर किसी project के अंदर किसी university के अंदर किसी field के अंदर किसी company के साथ कुछ भी हो सकती है but that should be relevant to agriculture field या बात में पूछेंगे इसलिए पहले ही मैंने बता दिया स्टार्ट करने से पहले बता दो कुछ दो चार बातें in case correction required हो because paper वो एको तीन घंटे है तीन घंटे हो अभी और आपको question भी मिल जाए लेकिन exact form में नहीं मिलेंगे options के साथ नहीं मिलेंगे तो मैं आपको telegram पे with options सारे के सारे poll के form में डाल दूँगा कहीं कोई correction required हो तो comment box में लिखिएगा आप लोग ने paper दिया आरा आदमी का मैंने मेरे बच्चों से पूछा लेकिन time समसे पहले आपको answer भी देने थे अभी time चाहिए फिर से आएंगे तो मैं change करता जाएगा तो कहीं correction required हो comment box में लिखिएगा उसके बाद अगर आपको exact option या तो बाद में पहले आपका है that is agri coaching चर्डिगर उस पे सारे के सारे fall form में डाल दूगा तो चलिए analysis की बात करते हैं questions में काफी सारे होते हैं subject भी काफी पूछे आते हैं computer आता है English reasoning math उसके बाद financial awareness है आपका agriculture है और भी subjects है so agriculture में 40 questions पूछे आते हैं अगर मैं paper को देखूँ paper थोड़ा सा नया था sir क्या बोलो कि paper difficult था बिल्कुल भी नहीं एक काम करते हैं paper easy था moderate था या difficult था ये question आप से पूछ लेते हैं आप मुझे comments में answer दीजेगा जब video खतम हो जाएगी मैं आपको दिखाऊँगा आप judge करना क answers जो है वो easy sorry answers नहीं question जो थे वो easy थे moderate थे difficult मेरे coding paper was moderate but moderate के साथ मुझे lengthy और tricky word बोलना पड़ेगा ये बात पक्की है लेंदी तो काफी था इतने बड़े बड़े statement थे बच्चों को language ही याद नहीं है ये क्यों किया जाता है time consume करने के लिए अक्सर आप देखते हो बड़ा सा question होता है लेकिन question एक ही line के अंदर है still उसकी दो lines होती है why आपका time consume करने के लिए आपकी speed को check करने के लिए कितना speedly आप काम कर सकते हैं तो जो question बुचेगे सबसे जादा question थे animal husbandry से आपने देखा होगा जब से नैनी ताल जो पिछले से पिछले साल पेपर हुआ नैनी ताल बेंकिया अब तक की जो paper आया है animal husbandry थोड़ा सा trending में चल रहा है animal husbandry से अक्सर जादा question आते हो उसका reason समझाओंगा बखे होगा थे हैं फिलाल पेपर पे रहेंगे animal husbandry से आठ question बुचेगे soil science question की language थोड़ी सी typical थी यानि की tricky थी बट easy question थी difficult नहीं था question आपको दिखाता हूँ होटी culture से 5 question बूचे गए agronomy से 5 बात यह कि soil होटी और agronomy यह traditional subject है यह बड़े subject है यहां से 4-5 question बनते हैं लेकिन यह उतना बड़ा subject consider नहीं होता है लेकिन still 8 question आया है बतलब यह subject इनके comparative list time पे ज़्यादा important हो गया है लेकिन बात यह क्यों important हो गया है वो समझना जरूर ही ह सीधा सीधा यह मत मान लीजें कि RRB में आया तो AFO में भी ऐसा हो जाएगा ऐसा तो बिल्कुल नहीं है समझना पढ़िया क्यों होता है बताएंगे आपको seed science 3 question seed science तो minimum छोटा सा portion है ना still 3 question बूचे कि उससे current affairs और schemes की बात करते हैं तो 2 question थे एक scheme से था एक current affairs का था 40 में से 2 question current affairs है जैसा कि पिछले साल IBPS AFO का trend रहा 60 में से 1 question current से था इस बार 2 थे लेकिन हाँ इस बात को देखते हुए यह नहीं कहा सकते हैं कि आएंगे नहीं क्योंकि आपको फिर से बता दू नबाड मेंस के paper में और UPSC Pre के paper में अच्छे खास से question पूचे के agriculture से हम यह नहीं कहा सक IPSC Pre में जो हैं वो भी discussion दूँगा आप decide कीजिएगा कि मेरी strategy क्या होनी चाहिए because work करने से study करने से कुछ नहीं होता आज खल तो आपको क्या करना पड़ता है selective study करनी ही पड़ता है और work की जगा पे smart work करना पड़ता है उसके बाद सहरी कल्सर पिग्रीज की बात करता हूँ एक question सहरी कल्सर का था जैसा कि पिछली बार IPPSCFO ने पूछा एक question पिग्रीज से था एंटो पैतों से दो question पूछे गे थे उसका फिशरीज से दो question थे फिशरीज के दो question से एक तो बहुत easy था जो पिछले साल नबाड ने पूछा था वही question फिर से repeat हो गया जिस बच्चे मे पिछले साल के नबाड के question देख्योंगे एक question से पक्का कर लिया स्ट्रिप मूरैल से question आया था पिछले साल भी आया था यूट्यो पे जाईएगा मैंने analysis भी डाला हुआ मेरे टेलेग्राम चैनल पे PDF भी डाली होई है वहाँ पर question डाला है एक्जेक्ट वो question फिर से repeat हुआ next forestry की बात करते हैं एक question था यहां से forestry के system से था एगरी सिल्वी होटी से बताता आपको engineering से disk हैरो पे question आया था and कुछ दो तिन question और है जैसे कि एक question था के land का जो area और boundary set करता है वो कौन से मैपके अंदर था वो बताने वाला हूँ तो दो question अदर category के अंदर मैंने डाले तो option नहीं sorry अब मैं चलता हूँ किस के साथ आपके questions के साथ question देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से question थे जो पूछे गे आपके IBPS, RRB, SO exam के अंदर मैं आपको word file दिखाने वाला हूँ यहाँ पे PPT form में नहीं है reason यह थोड़ा सा time limitation थी मुझे दोनों ही काम करने थे analyst says आपको सबसे पहले भी देना होता है और फिर correct भी होना चाहिए तो मैंने आज़ेटे रखे बट that's okay आपको कही problem नहीं आएगी so question number one से start करते हैं देखे जड़ा question number one के अंदर क्या बोला गया question number one की जब बात करते हैं बच्चो question number one में इसने क्या कहा बोला गया which among the following operation is conducted in pseudo stamp pseudo stamp word बोला गया था वहाँ पे और बनाना after bunch harvest जो pseudo stamp होता है ना उनकी cutting कर दी जाती है after banana bunching harvest के लिए गुच्छे आप तोड लेते हैं उसके बाद pseudo stamp काट जाता है उस pseudo stamp काटने की process को बोला गयाता है meto king क्या बोलते हैं जिसे meto king तो यहाँ पे meto king was the right answer option जो दिये थे मैंने आप लिख दिये हैं उसके बाद चलते है question number two था deposition of soil by gravity आपने सुना होगा शायद कहीं ना कहीं colluvial deposition सुना होगा colluvial deposition था और option में नहीं था है मैं आपको बता रहा हूँ कि वो क्या होता है colluvial deposition होता है और यहाँ पे जो right answer आया वो क्या है colluvial I think यह सबी को पता है आप भी try कीजिएगा challenge में से check करना आपको कितने question आते थे क्योंकि अगर आप AFO की तयारी कर रहे हो तो minimum आपको in 40 में से 32 से 34 question आने चाहिए minimum 5 से 6 question की liberty है क्योंकि कुछ नए question भी है लेकिन 30 से अबव आपको जाना पड़ेगा तो मेरी या किसी और की मत मानिये simple सी बात analysis कीजिए लिखते जाएगी यह मेरे को आता था यह नहीं आता था at the end देखिए कि मुझे 30 से अबव आ रहे है आ रहे है तो safe zone के अंदर हो नहीं आ रहे तो और preparation करनी पड़ेगी कोशन नमर 3 पर चलते हैं बोला गया what is the age of castration in boar जब का swine यंग pig है sewer जीसे आप कहते हैं उसमें castration की age कितनी होती है 2 से 4 week की age में उसका castration कहते है तो 2 to 4 weeks was the right answer next बात करते हैं बोला गया which is the essential mineral and also micronutrient मैंने शुरू बोला paper जो था paper आपका difficult तो नहीं था बट lengthy और tricky था कुछ questions की language तो ऐसी भी है जो मैंने exact नहीं लिखी because मुझे भी exact नहीं मिली लेकिन हाँ ऐसा था paper की जब बात करते हैं तो paper ने किया क्या है paper ने आपको घुमाया है language को tricky कर दिया है लेना language tricky थी तो बोला इसने के essential भी है और micronutrient भी है क्योंकि essential तो काफी सारे होते है अब essential के साथ साथ micro में जाओंगा तो फिर आपको पता ही आए ना answer कहा जाएगा आपका iron or you can say F.E. will be the right answer आएगा किन ही आएगा easy था कोई difficult नहीं था question ये नेक्स बोला गया which among the following crop is hexaploid and developed by using outcrossing ये भी easy है question जो है न इसमें options जो थे banana, potato, wheat और एक दो और भी होंगे पार्च option आते हैं राइट आएगा wheat आएगा hexaploid और outcrossing ये डेवलब किया next क्या बोला गया next बोला गया महसाना जो है वो किसका cross है ये सब लोग जानते हैं मेरे इसाब से easy नहीं बहुत easy category में डालूँगा इसे मुर्रा और सूर्थिया cross है आपका महसाना सब लोग जानते हैं next बोला गया cow can breed in which phase of ostrac cycle ostrac से पिछली बार भी last to last year IBPS AFO ने question पूछा था ostrac से जो question आते हैं वो क्या आते है कि कौन सी phase कितने दिनों की होते है कौन सी बड़ी होती है कौन सी छोटी होती है फिर से question repeat हुआ मैं फिर से एक बात आपको repeat कर दूँ आपकी strategy सबसे important होती है आपका exam qualify करने के लिए क्योंकि अगर आपने पिछले दो सालों के बस दो जादा नी उनके सारे paper because agriculture की बात करो RRBS लेता है नबाड एक paper लेता है उसके आपका EFO का paper होता है फिर एक दो paper और आता है 5 से 6 paper और दो सालों 10 से 12 paper अगर आपने पढ़े हुए है न यह आपको अपने आप एक vision provide करता है आपको मेरे जैसे लोग को सुनने की जुरूत नहीं रहेगी अगर hard work करेंगे मैं जहां तक देखता हूं बच्चों के साथ problem यहीं पी आती है जानते वो भी सब कुछ है कि मेहनत कितनी करनी है और क्या करनी है अबर जब मेहनत करने की बारी आती है न वहाँ पे लोग पीछे हट जाते और जो नहीं हटते फिर वो 1st April को final selection की list में आते है मैंने अदर में तीन लिखा था ना वह शुरू में इसे नहीं होला which map is used to map owners land and boundaries उसकी land भी और उसकी boundaries भी तो जो एरिया को define करने के लिए cadastral map use किया जाता है next वो ला गया SNF of recombined milk अब इसमें tone, double tone, recombined I think double tone था कुछ बच्चों ने मुझे double tone लिखा है कुछ भी है that's okay यह तो easy question है यह matter नहीं करता recombined था tone था but यह समझना पड़ेगा fat नहीं बूच्चा गया था SNF बूच्चा गया था because tone, double tone की जब बात करेंगे हमारा focus किस पर रहता है fat पे कि यहाँ 4.5 है, tone के अंदर 3 है, double tone में 1.5 है but make sure question क्या है SNF right answer क्या आगया आपका 8.5 next बोला गया when to harvest jarvera flower, jarver आया jarvera अपने सुनाओ गा नाम इसका इसे partially open stage में क्या किया जता है इसे harvest किया जता है तो harvest actually कब करते हैं, the first flower may be harvested after 75 to 90 days after planting, तो option के warning जो answer जाएगा वो क्या जाएगा partially open florets, जो florets हैं इसके, देखते हो पंखुडिया जो होती है, वो partially open है, उस time पे हम इसे harvest कर सकते हैं बाकी जो option थे, वो मैंने यहाँ पे लिखे हूँ है, and even आपको इसके note करने की जुरूत नहीं यह questions को, अब just analyze कहते जाओ कि मुझे कितने questions आते थे इसका पीडिया मैं आपको दे दूँगा, टेलिग्राम चैनल, आप सभी का आपको पता, यह Agri Coaching Chandigar के नाम से है next question number 11, cd, cd definition थी, weed smothering efficiency, cd, cd definition, कहता है, the index used to determine the effect of, effect on intercropping on suppression of weeds in comparison to the sole crop stand, single crop ना ग्रो करके, आप जब intercropping करते हो, double crop एक साथ ले आते हो, तो आपका weed पे जो suppression impact है, मतलब उसको दबाना, खतम करना, कम करना, उसे हम क्या बोलते है, weed smothering efficiency, cd definition थी, बहुत सारे कोशन तो definition ही रखी गई थी, question, question बड़ा लंदी था, बहुत बड़ा question है, यह देखो, which among the following is the most serious pest of cotton, which eat cotton ball, ball will fall down, after attack, जब उसने attack किया, तो बोल नीचे गिरते हैं, कुछ नहीं गिरते, and remaining unable to open properly, even इसमें एक ओर line भी थी कुछ, देखो question कितना बड़ा कर दिया, cd cd बात है, बात किसकी करना चारा था, pink ball, हम सब लोग जानता है, अगर आप यह भी कह देते, कि most serious pest कौन सा है, इतने से भी बात बन जाती, लेकिन बड़ा क्यों किया, just to consume your time, इस चीज में sharp minded हो जाईए, समझ जाईए सारे लोग, कि question को कैसे घुमाया जा रहा है, और कैसे tricky बनाया जा रहा है, कैसे lengthy बनाया जा रहा है, समयदार इंसान वही होता है, जो सामने से attack हो रहा हो, तो पहले से संभल जाए, तो बात वही है, यह paper में time consuming है, time लेके जाएगा, तो हमारे पस limited time में, जल्दी करने का solution क्या होता है, fast reading, उससे भी साथ लेके चले, बोला गया, which is organic farming scheme, language थोड़ी अलग थी, which among the following is a scheme to promote organic farming in India, तो यह सारे लोग जानते हैं, आपका परम प्रागत क्रिशी विकास योधिना, यह करन्ट एफेस का पार्ट था, परम प्रागत क्रिशी विकास योधिना जो थी, वो क्या है, वो आपकी organic farming को support करती है, फिर agree, silvy, horticulture की definition बोले गई थी, यह सब लोग जानते हैं, only forest tree की बात करो तो silvy है, agree की बात करो तो forest tree प्लस crop आ जाती है, और जब बात करते हैं, agree, silvy, hoty की, तो crop सागी, forest tree आगे, प्रागत, होटी, culture trees आगे, वो क्या बन गया, agree, silvy, hoty उसकी definition पूचे गी, तो बहुत easy question था, which fish is having highest cost and highest demand in market, यह question था, जो नबाड ने भी पूचा था, नबाड मेंस ने पूचा था, सारे लोग उसके question नहीं देखते है, reason is हर कोई उतना aware नहीं होता है, even उसके question कोई देता भी नहीं है, मैंने, मेरे को बहुत सारे message आये थे, मैंने आज का बोला था, लेकिन हाँ, आज के लिए, sorry मैं RRB question दे रहो, बर definitely नबाड मेंस के question दूँगा, यह exact यही question पूचा गया था, नबाड मेंस के अंदर, answer was trip morale, आज फिर से वोई question पूचा गया, answer is trip morale, आप भी जानते है, competitive exam में एक number नहीं, point one बहुत important है, एक number का सहरा मिल जाए, यह तो कितना आगे लेके चला जाएगा, next चलते हैं जी, इसके अंदर option जो थे, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, इसका PDF में आपको दे दूगा, और telegram पे even one by one question भी डाल दूगा, poll के form में, ताकि एक बाड़ आप यहाँ पे सुन लो, उसके आपको video form में, वहाँ पे poll form में मिल जाए, फिर रेटिंग किसे रिलेटेड है, रिलेटेड है, जूट से, contour farming की definition बोली गई थी, बट आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा, terrace farming और contour farming में थोड़ा सा difference सीख जाएगा, divide कर देना terrace farming होता है, slope के according चलना contour होता है, बच्चे बहुत जल्दी confused होते है, contour की video देख रहता है, ब यही technical बाते हैं, चोटी चोटी जो आपको 100 में से या 50 में से 2 से 3 नमबर आगे लेके जाती है, क्योंकि ऐसा भी होता है, अगर आप देखिए न, 60% जो बच्चा लेके आता है 12th class के अदर, उसको 70 लाने बहुत easy है, 70 से 80 लाने थोड़े से difficult है, बट 80 से 85 वाले से मैं बता दूँगा आपको, इसमें आला characteristics of mastitis, disease and goat, इसमें भी language लंबी सारी थी, बट मैंने सीरह सा question लिखा, इसने बोला था कि mastitis, disease के जो characters है, goat में वो कौन से होते हैं, अब mastitis आप जानते हो, है न, mastitis के है, memory gland का disorder है, यह किसमें होता है, यह आपके जितने भी animal है, जो milk आ अब option coding answer कर दीजिए, disease आप सभी लें पड़ी होई है, next वोला गया, out crossing के definition, अब इसमें क्या होता है, एक होता है आपका कौन सा, out crossing, एक आप क्या होता है, आपका जब close से करते हो, और यह आप unknown से करते हो, unknown नी, एक तो होता है close से, और दूसरा क्या, दूर के relative, जैसे मैंने ancestor on either side of the pedigree up to photos, एक generation, दिखा न, कहता है, चार से छे generation तक कोई common नहीं होना चाहिए, वो क्या हो गया, out crossing हो गया, right, आगे चलते हैं, next क्या बोला गया, next बोला गया था, live in fresh water and bread in salt water, breed or bread है न, कि कौन सी fish है, जो रहती तो fresh water में है, और breeding कहां पर करते है, salt water के अंदर, anadormus हो क्या करते है, breed करते है, जब कि anadormus होती है, वो salty water के अंदर रहे के live, जो आपका fresh water है, उसके अंदर breed करते है, दोनों opposite हो जाते है, तो इस question का right answer था, वो क्या था, catadormus, मैं थोड़ा सा fast बोलने हो, I know, but fast बोलने का reason ही है कि सभी को आज इस question का explanation नहीं चाहिए, मैं time के साथ करूंगा explanation, but आज के लिए सभी को answer चाहिए, थोड़ा सा मैं fast चल रहा हूँ, next बोला गया था, silkworm which have more than three generation in a year, IPPS, AFO ने question पूछा था, last year silkworm का, उसने DJ से पूछा था, इस बार बोला कि silkworm जो more than three generation year के अंदर लेके आ रहे हो क्या हो गया, multi-volatine हो गया, है ना, उसके अंदर poultry broiler per bird floor space कितना required होता है, तो दो answer लिखे जाते हैं, 1 to 1.5 है ना, क्योंकि वो क्या है, वो एक लंबी age के ले जाता है, और यहाँ पे जो option recording आपको जाना था, 0.8 से 0.1 उसका right answer आ जाएगा, जो option के recording right answer आएगा, क्यों आएगा, विको उसने per bird बोला गया था, अब per bird बोल तो यह एक overall होता है, कि 1 to 1.5 के आसपास चाहिए, वो छोटी स्टेन प्रोटी पर bird तो वहाँ पे 0.8 to 1, because जो option थे, उनके अंदर difference था, तो easily देखके समझा रहा था, मैंने यहाँ पर table भी डाल दिया, आपके understanding के लिए PDF शेर कर दूँगा आपसे, grafting method में stone grafting का, जो mango के अं answer कर दिया होगा, जिन्होंने भी paper दिया है और जिन्होंने नहीं भी दिया, तो इसने वोला grafting method in which germinating seed less than 2 weeks are wedge or splice, graft on success depend upon the temperature and high relative humidity, इसने वो इस्टोन grafting की definition, बाकी कुछ और option भी थे, वो मैंने यहाँ पर लिख दिया है, next बोला के था, कुर्ग हनी डू किसकी variety है, सारे note कर लो कि मुझे ये वाला question नहीं आता था, so that last में आप comment कर सको, कि मुझे out of 40 इतने question आते थे, easy था paper, moderate कह दीजिए, difficult किसी condition में नहीं था, आप देख पा रहे है, कुछ question है, जिस कारण से paper को moderate कहना पड़ सकता है, otherwise paper was quite easy, next क्या वो ला गया, वो ला गया, which is correct, bacterial wilt of tomato symptom, कि bacterial wilt जो है tomato का, उसका correct symptom क्या है, option दिए गये थे, आपको उसके option में से choose करना था, मैंने नहीं लिखिया option यापर, reason is, option किसी को नहीं पता क्या लिखिया थे, बट अगर आपने bacterial wilt पड़ा वे tomato का, उसके option देखो, easily answer कर, because जहाँ पर definition की बात आई, जहाँ पर symptom की बात आई, तो य line साथ से 8.5 है, EC इतना है, ESP इतना है, EC इतना है, EC बोले तो more than 4 है, ESP less than 15 है, तो उसने बोला कि इन में से कोन सा correct नहीं है, तो जो correct नहीं था, उसे easily answer करो, से line soil कोई difficult concept नहीं था, next बोला किया था, find the correct match of seed color and seed tag, देखो seed कितना important है, पिछली बार भी question पूछा गया, फिर इस कुछ लोगों कहना था, कि ऐसे ऐसे लड़की की photo माद share किया करो, कि आपने तो उनको color दिखा दिया, मैंने उनको फिर यही बोला कि तुम लड़कियां क्यों देख लो, color देख लो, यह तो अपनी अपनी सोच पे depend करता है न, बट चलो जो भी था, यह वाला discussion हमारा हुआ मैंने आपको answer भी दिये हुए है, तो इसने बोला correct match seed color का और seed के tag का, तो यह सब लोग जानते थे, फिर बोला कहता lowest CN ratio तो यह किसका आएगा आपका, soil microbes का, वहाँ पर options है, लेकिन सबसे कम जो CN ratio है, वो soil microbes का, मैं even यहाँ पर, जो options है, जब मुझे मिल जाएंगे, आप comment box मे लिखेंगा, बच्चे मुझे बता देंगे, तो मैं फिर सभी का आपको CN ratio भी साथ साथ दे दूँगा, कि किसका कितना होता है, बट इसका answer confirm क्या आएगा, soil microbes आएगा, बाकी जो एक दो option मेरे को पता है, मैं लिखे दी है, which hormone used for inducing seed dormancy, तो seed dormancy induced करने की लिए आपको पता है, जिब्रेली root formation के लिए cytokinin new fruiting के लिए, जो exactly सही सही आएगा, वो क्या आएगा, क्योंकि PGR जो है, plant growth hormone हर किसी के अलग-अलग function होते हैं, और कुछ ऐसे hormone में जहां पर एक ही function, दो-दो hormone perform कर रहे हैं, लेकिन आप option के साथ जाएंगे, तो ABA करता हो भाई काम है, leaf falling और कोई नहीं करता, leaf की बात करो, fruit falling की बात करो तो आप लोग जानते हो कि abscission layer बनाके, abscissic acid या फिर ABA आपका जो नीचे गिरा देता होने, next question number 31 बोला गया था, which is true about fertilizers, तो यहां पर true, no true, यह आप समझते हैं, कुछ basic सी जानकारी दी गई थी, उसको आपको select करना था, कौन सा true और कौन सा true नहीं है, फिर वो लागया, find the plant population in hexagonal system, space कितना दिया था, 10 into 8.66 meter in 1 hectare, तो इसका answer 115 या 116 आएगा, approximately, option में 115 था, तो right answer 115, और calculation आप जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, तो किसी दिन आपको समझा देंगे, which implement use for harrowing having disk, अब देखो कितन होना है easy question है, कहता है harrowing के लिए use करते हैं, और उसमें disk होती है, तो या तो disk plow के अंदर होती है, disk hero के अंदर होती है, disk plow तो plow के लिए काम आता है, तो फिर harrowing के लिए कौन काम आएगा, disk hero, अब देखो कहाई question easy था, नहीं sir, this was very easy question, which is natural mutant variety of coffee, तो यहाँ पे Kent right answer आजाए interest rate जो किसान विकास पत्रा पर लगती है, वो 6.9% है, सीधर सीधर question पूछा गया था, in which crop pair there is least isolation distance, तो crop के अलग-अलग pair दिये गे थे, और उसमें बोला गया था कि least, सबसे कम जो isolation distance है, वो किसका होता है, तो आप जानते हैं, अब आप नहीं जानते हैं, और आप नहीं जान यह, यह आया, plan nutrient deficiency से, और यह एक ऐसा topic है, इसमें हर बार जब भी question आता है, सीधी-सीधी language नहीं मिल पाती, because कहानी तो शारी यही है, है ना, older से newer पे जा रहा है, newer से older पे जा रहा है, terminal birds पे आ रहा है, लेकिन exact अगर language नहीं मिल पाई, तो फिर answer करना difficult है, बड़ कुछ ऐसा question था, अगर आपको exact language पता हो, तो please आप नीचे लिखेगा, तो फिर मैं आपको उसका right answer बताऊँगा, फिर बोला गया था, international seed certificate color, यह भी question पूरा available नहीं है, कुछ बच्चे कह रहा है, seed tag पुछा, कुछ कह रहा है, seed color पुछा था, and option में बोला जा रहा है, orange, green, blue था, अब international seed certification बात करूँ ना, तीनो color को यूज कहता है, orange को भी, green को भी, blue को भी, लेकिन question में क्या बोला गया था, कि certification करके दे रहे है, या फिर दूसरी country में जाके हो रहे है, उस पे tag की बात करी, certification बात की तो exact language clear नहीं है, बट हाँ, यह important है, मुझे पता है, आपके मने doubt आ रहा है, क्या है, मैं इसको भी explain कर दूँ, आपको पूरी table के साथ, एक बार इसका answer में आपको बता दूँ, comments में आप लिख दीजेगा, उसका बता दूँगा, किस case में, orange, किस case में, green और कहां पे, blue color use होता है, which is not true about soil health card, तो soil health card की अलग-अलग बाते लिखी गई थी, यह बात बिल financial assistance है न, assistance आपको पता है कि soil testing पे दी जाती है, but question आप समझते है, soil health card पे था, आप सारे लोग जानते है, scheme start होई, saline, alkaline, question तब से आना start हुए, अब यह भी समझे है, scheme जब आई थी, तो 2016 के अंदर पहला question पूछा गया था, आई भी पस AFO, 2016, 17, 18, 19, और आद 20 आ गया सर, पा जो नहीं करती, because soil health card से question है, हमने सारे चीज़े पढ़ी होई है, soil health card की बठा, कुछ question थे, जहां पे language सबसे ज़्यादा important है, next बोला गया, which bacteria is known as the workhorse for the scientific research, तो इस रिशे को लाई या फिर E को लाई, इसका right answer आ जाएगा, यह 40 question थे, 40 question का analysis था, even मैं आपके 40 question जो है, financial awareness के व अगर प्रिपेर कर रहा है, तो अगले साल के लिए at least उसे help मिलनी चाहिए, तो अगर बात करता हूं, RRBSO की, तो RRBSO में सबसे major जो point होता है, वो होता है, क्या आपका, मतलब सबसे major subject है, financial awareness or agriculture, हाँ, quant reasoning भी आपको number देके जाते है, English हाँ, Hindi में से एक चूज कीज़े, वो CC से, because quantities भी नमबर तो देकी जाएगा, लेकिन वो time लेता है, ये subject comparatively कम time लेता है, इवन आज का जो paper था, उसमें तो कुछ ऐसे ही design किया गया, कि इसमें बच्चे को जादा ही time invest करना पड़े, लेकिन हाँ, अगर आपकी reading speed अच्छी है, आपकी words पे command अच्छी है, आपके mind म easy, moderate, or difficult, मैं आपको बता दो, जो बच्चे RRB का paper देखे आए हैं, वो तो क्या कह रहे हैं, वो बच्चे तो ये कह रहे हैं कि RRB वाले case में, it was moderate to difficult, why, because RRB वाले बच्चे job कर रहे होते हैं, उतनी अच्छी preparation नहीं होती है, लेकिन मुझे पता है, इस वीडियो को AFO वाले बच्चे जादा देख रहे हैं, तो वो मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं, और अपने आपको भी जानते हैं, वो यहीं बोलेगे, easy to moderate आए, moderate to difficult paper नहीं था, because 4-5 question में आपको feel हुआ होगा, कि Sir, ये वाले तो नहीं आते थे मुझे, लेकिन हा, 35 में आपको लगे रहे है तो 24-25 पे हो, अगर फैशर हो, 2-3 में इने experience कर लिया है, पढ़ लिया तो 28-30 पे हो, और जो बच्चे पहले से तयारी कर रहे हैं, आप 30 से अबब जाएंगे, है ना, ये आपके सामने comments है, I know very well, मुझे पता है कि student कहां पे stand करता है, बट बात बच्चों यही है, एक-एक, दो-दो नमबर ही तो matter करते हैं, आप 25 पे आए तो 28 पे आए, 28 पे तो 30 पे आए, 30 पे तो 32, 32 पे आगे तो सर उसे उपर जाए, because रुकना तो life में कभी है नहीं, life तो progress ऐसे ही चलती रहेगी, चलिए जी, thank you so much, 34 क्या बात है, कोन लिख रहे है 34, नाम नहीं पढ़ बहुत अच्छा score है, मुझे coaching join करना है, ये वाली बात मैं बिल्कुल नहीं खरूँगा, मैंने इवन ये भी नहीं बोला, कि मेरे content में से कितने question cover हुए, कि मैं ये बोल दूँगा, तो फिर ऐसा बोला जाएगा, ये तो marketing के लिए video बनाये गया था, बट मैं बता दूँ, मै marketing करता हूँ, तो marketing के time पर करता हूँ, अभी नहीं, मैं अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखता हूँ, मेरे लिए वो family है, क्योंकि मुझे ये पता है, जब teachers day था, तो मेरे YouTube पे एक लाग subscriber हुए थे, मेरे वो मेरा gift था, तो ये gift मुझे मेरे इनी viewer से मिला था, तो मेरा को इनको implement कर लेंगे, reading speed को बढ़ा लेंगे, पिछले 2 साल के 5-5-6-6 paper analyze कर लेंगे, आपका selection कोई नहीं रोख पाएगा, लेकिन ये भी के analyze तो कर लोगे, पता हूँ, चल जागा क्या क्या रहा रहा paper में, पढ़ना भी तो पढ़ेगा, उसके coding, सेरी कल्चर बाद चल गया ना 114 में से 2 से 3 question चोड़ना आपको बिल्कुल allowed है, लेकिन हाँ, पिंगरी सारी कल्चर चोड़ना आपको allowed नहीं है, लेकिन कोई ऐसी time आते जो बिल्कुल हट गई है, उस case में आप लोग कर सकते हैं, और वाकी paper के लिए आपने कहा कि easy to moderate था, definitely आप लोग right है, 20 question थे जो बहु मेरे बाई, दिनों बाद आज इसलिए आया, को किना आज कल क्या चल रहा है, बड़ा सरे काम चल रहे है, इंग्लिश वारे notes हिंदी में convert कर रहे है, इंग्लिश में कुछ किताबे हमारी रहे गई है, जैसे फिशरी फोरेस्टर की बुक आनी बाकी है, सेरी कल्चर, लेक कल् बाकी है, कुछ बच्चों के facts हमारी बाकी है, तो उन चक्रों में लगा हुआ हूँ, इसलिए पिछले Saturday को भी class नहीं ली थी, बट चिंता नहीं करें, आते रहेंगे आपके पास, जैसे आपका पेपर आएगा, मैंने NSC के लिए बोला था, फ्री कोर्स दूंगा, लोग सोत भाई, competition बहुत difficult है, वो उसी चीज़ को उतना ज़्यादा पड़ता है, तो ऐसा ही कुछ है, NSC वाले केसे में classes लिए नहीं करिया हूँ, जिस दिन कर दो, उस दिन से बच्चे पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, और उस दिन से में आपके फ्री कोर्स के अंदर, जितना भी content ह सब डिलिवर करना स्टार्ट कर दूँगा, बट हाँ, YouTube पे प्रोमिस किया था आप लोगो को, कि ऐसा नहीं कर दूँगा, कि हाँ, free और paid के अंदर कोई difference है, आपको free में वही quality दूँगा, जो paid के अंदर है, बट सिरफ NSC कोर्स के लिए, बाकी courses available, उसकी बात नहीं करेंगे संबी डिसार भगवान करें, AFO का पेपर ऐसा ना है सर, AFO का पेपर या तो इससे difficult आएगा, या ऐसा ही आएगा, इससे easy तो बनता ही नहीं है, इस 40 questions में से यह मानो कि 5 से 7 questions तो directly उसने कहां से पूछ लिए आपके definition से, तो यह तो बहुत easy है, अगर इस टाइब के 60 questions आते त आप अराम से खुल सोचो, 45 कर लेते ना, 4-5 difficult questions को देखें, यह मत सोचो कि difficult होगे, आप खुल सोचो, अगर यह 60 questions होते, क्या तुम 45 कर लेते, अगर आप 40 में से 30 कर रहे हो, तो सर 60 पे जाए ना फिर, होगे ना 45, आप हो सारे लोग 20-30 के आसपा, यह easy paper ता सर, ऐसा आएग शिवम पांडेज आपने बहुत सारे दिल भेज दी है, इतने सारे दिल आप कहां से लेके आया है, एक भेजा कीजिए, एक की तो होते है, आपने इतने सारे भेज दी है सर, थांक्यू सो मच, हाँ, यह बात है, इतना easy नहीं आएगा, बिल्कुल ठीक बात है, इतना easy paper AFO मे चलो, ठीक है, ओके, move करता हूँ, अभी over करते हैं बच्चो, कुछ अब joining batch और fee की बात कर रहे हैं, मैंने पहले ही वोला में उसकी बात बिल्कुल नहीं करूँगा, यह सिरफ मेरे बच्चों के लिए थे video, जो बच्चे paper को analyze करके आगे select होना चाहते हैं, इसके बाद आपक कुछ भी, किसके regarding, नए batch, joining and all, तो no promotion, यह आपके सामने, आप जब चाहें, दस से पांच बचे के बीच कोल कर लें, वैसे तो हम रात में भी attend कर लेते हैं, लेकिन आज कर रात में ना बच्चे पता नहीं, agriculture में कुछ हैसे भी है, रात के बारा बच्च जब फोन करता है, फ को नहीं मिलेगा, तो दीपक सर अपने आप बात कर लेंगे, बिकोज दीपक सर यहां भी आयो है, फोन तो अभी भी चल रहे है ना, अब फोन जो कर रहा हूँ बोले, दीपक सर से बात कर रहा हो, तो YouTube class लें सारे आप बात करें, तो इतनास आप को अपरेट किया कीजिए, जो भी क्वेरियो प्लीज पूछा कीजिए वहाँ पर आंसर आपको 99% मिल जाएंगे और जम नहीं मिलेंगे तो मैं responsive आपसे बात करूँगा ठीक है चलिए 37 37 क्या चल रहा है वई चलो ओके बचो thank you so much thank you so much मुझे जेलने के लिए मुझे सुनने के लिए आपसे फिर मिलता हूँ आप बता दीजेगा जो पढ़ने आपको फिलाल तो मुझे लग रहा है कि हमारा जो paper आने वाल है NSA की date final नहीं है DDA के लिए मैंने finalize कर दिया batch को उसके बाद कोई और vacancy आते है I'll be there for you UP के अंदर TA की vacancy आने वाली है राजय सामे सुपरवाजर की आने वाली है पीछे नहीं अटूंगा इस बार के लिए बस guarantee के साथ जो करेंगे इंडिया में best करेंगे और नहीं हो पाएगा तो फिर छोड़ देंगे आप देख सकते हैं sir paper वहाँ तीन गहंटे पहले question with answers आपके सामने आए रात तक टेलिग्राम पे पोल भी आने स्टार्ट हो जाएंगे कि यह आपके mind में घुस जाएं चालिस question पहले आपने वीडियो देख लिया फिर पोल पर answer करते जाएगा फिर PDF को देखें तीन बार जब question repeat हो गया ना आराविका pattern आप समझ जाएगे उसक आराविक pattern recording में pattern change भी होगा ठीक है तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए ख्यार रखिए अपना कोरोना से बचरिये जै हिंद जै भारत ख्यार दो जाएगे भारत